Hey friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही Delicious dessert की recipe है जो सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। इवन आपके घर में जो छोटे से किड्स हैं ना, वो भी इसको बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाने से पहले हमें क्या-क्या सामान की रिक्वायरमेंट होगी, कैसे बनाएंगे, वो सब मेरे इस वीडियो में है, तो ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले मैंने लिया है 200 ग्राम कॉटेज चीज़ यानी पनीर, जिसको मैंने ग्रेट कर लिया। इसको ग्रेट करना काफ़ी यूज़फुल है, तो इसको ग्रेट ज़रूर कर लीजिए ताकि आगे की प्रोसेस में हमें बहुत हेल्प मिलेगी। उसके बाद में मैंने लिया है 50 ग्राम मिल्क पाउडर। मैं इसमें कोई दूसरी वे में शुगर ऐड नहीं कर रही हूँ, कंडेंस्ड मिल्क या शुगर यूज़ नहीं की है। तो बहुत ही हेल्दी भी बनने वाला है ये dessert. बस इस तरह से मैंने मिल्क पाउडर को मिक्स कर लिया। उसके बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ डेसिकेटेड कोकोनट, वो भी शुगर फ्री होता है, इसमें भी कोई शुगर नहीं है आर्टिफिशियल, तो ये भी एक तरीके से हेल्दी हुआ ना। तो बस इनको कर लेना अच्छे से मिक्स और इनका अपने हैंड की हेल्प से अब मैं इसका डो बना लेती हूँ। सबको अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट लगने वाले हैं इस प्रोसेस में। और फ्रेंड्स, आपको यदि मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो वो भी कर लीजिए प्लीज़। तो ये हमारा डो बन के रेडी हो गया है। अब हमें इक्वल साइज़ की बोल चाहिए, तो हमें क्या करना है, जो मेजरिंग स्पून आते हैं ना, उसका एक स्पून ले लीजिए, उसको फील करके बस इस तरह से इक्वल साइज़ में डो लेते रहिए और बॉल्स बनाते रहिए। मैं इसमें बीच में जो सेंटर स्टफिंग होती है किशमिश की दे रही हूँ। आप चाहें तो कैश्यू, पिस्ताचियो या आलमंड, कोई भी नट्स आपको पसंद है उसका फीलिंग कर सकते हो, उससे बहुत ही टेस्टी लगता है ये हमारा बॉल। तो ये बस इस तरह से आपको बॉल बना लेने हैं सारे। इस डो से 15 बॉल्स प्रिपेयर हो गए हैं मेरे। वन टेबल स्पून का मेज़रमेंट लेके मैंने सारे बॉल्स बनाए हैं। अब मैं इनको फ्रीज़ में रख रही हूँ और उसी के बीच में मैं क्या करती हूँ, अब हम चॉकलेट मेल्ट कर लेते हैं जब तक हमारे बॉल्स फ्रीज़ में ठंडे हो रहे हैं तब तक। तो ये चॉकलेट भी मेल्ट हो गई है हंड्रेड ग्राम मैंने चॉकलेट को मेल्ट किया था। डार्क चॉकलेट लिया मैंने, आप कोई भी चॉकलेट अपनी पसंद की यूज़ कर सकते हो। तो बस ये जो बॉल्स है वो भी ठंडी हो गई है, आप देख सकते हो एकदम सेट हो गई है। फ्रिज में दस मिनट रखे तो। अब इसको डिप करना है चॉकलेट में, पूरा चॉकलेट से इवनली कोट कर लेना है फॉक की हेल्प से, बहुत ही इजी हो जाता है, तो फॉक का यूज़ कर लेंगे हम। और इसी तरह से बस दोनों फॉक की हेल्प से मैं इसको चॉकलेट के बाउल से बाहर निकाल लूँगी। ये थोड़ा सा मेसी है बट Delicious dessert खाना है तो ये आपको करना पड़ेगा। और उसके बाद में सारी बॉल्स को इसी तरह हमें चॉकलेट में कोट कर लेना है। आप ये जो चॉकलेट की क्वांटिटी है वो परफेक्ट है, इसके लिए बिल्कुल वेस्ट नहीं होने वाला है। तो ये हमारी चॉकलेट मैंने आपको बताई बॉल्स कोट हो गई है। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंकल्स डाल के बता रही हूँ कि वो भी अच्छे लगते हैं। आप चॉकलेट स्ट्रैंड हो तो वो भी डाल सकते हो, आपकी चॉइस पे है। अब मैं सारी बॉल्स इसी तरह चॉकलेट में डिप कर लेती हूँ और हमारा dessert बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स इसको बनाइए, एंजॉय कीजिए। Thank you for watching this video.